तन्वीर भाई रात के इस वक्त तक बैठे हैं हम तो सुना करते थे कि शायर जो है वो समाज का आइना होता है और आइने के सामने वही बैठ सकता है इतनी देर तक जिसका दामन साफ सुत्रा है तो तन्वीर भाई इतनी देर तक बैठे हैं तो हम इस बात के लिए इनका शुक्रिया भी अदा करते हैं पुरे साथ साल बाद आपके बीच हाजिर हुआ हूँ कोशिश करूँगा थोड़ी देर आपसे गुफ्तगू करूँ चार मिस्रे पढ़ता हूँ शुरू करता हूँ और आपसे दौाय मांगता हूँ इर्शाद यह होस्लों का मरकज यह उमीद की जमीए है वाह वाह वाल्यूम इको बहुत बचबढ़ाए एको कम रहने दीजे यह होस्लों का मरकज यह उमीद की जमीए है ये है होसलों का मरकज ये उमीद की जमी है जिसे बस वतन था दिखता उसी दीद की जमी है जिसे बस वतन था दिखता उसी दीद की जमी है ये सदाए आ रही है मैसूर की फजा से यहां गुफ्त गुव अदब से ये शहीद की जमी है यहां गुफ्त गुव अदब से ये शहीद की जमी है यहां गुफ्त गुव अदब से ये शहीद की जमी है बहुत शुक्रिया मैं तो सोच रहा था कि आप ठक गए होंगे लेकिन आपका जोश आपकी जिन्दा दिली देखके ये समझ में आया कि अभी आप ठके नहीं है मैंने ये जुरूर कहा था कि आज जलेबी का जिक्र ना किया जाए जब एक फरेबी से जलेबी हार गई हो तो कभी कभी लगता है कि ये जुमला बोल दिया जाए लेकिन मशायरे कविसमेलन संपत भाई की मौजूदगी नदीम भाई की निजामत एक जिन्दा दिली का माहौल है मैं कोशिश करूँगा थोड़ी देर आपसे गुफटबू करूँ कुछ नया सुनाऊँ कुछ पुराना सुनाऊँ एक घजल के कुछ शेयर पढ़ता हूँ जीत का सब खुमार जाता है जीत का सब खुमार जाता है वक्त नशा उतार जाता है वक्त नशा उतार जाता है और जान जाती है सच अगर बोलू जान जाती है सच अगर बोलू जान जाती है सच अगर बोलू चुप रहूं तो वक्त जाता है चुप रहूं तो वक्त जाता है चुप रहूं तो वक्त जाता है और आएगा मेरा फूं नहीं जाता दुनिया के तमाम मुलकों के मनजर और मेरा एक शेर मुझे दुआइं मिलें आपकी मैं थोड़ी देर वहां पहुंचूंगा जहां आप मुझे सुनना चाहते हैं लेकिन थोड़ी देर मैं कोशिश कर रहा हूं कि जो मुझायरे का मेयार है उसके हिसाब से कुछ अशायर कर दूँ कि चुप रहूं तो वक्त जाता है और आएगा मेरा फूं नहीं जाता राएगा मेरा फूं नहीं जाता राएगा तेरा वार जाता है राएगा तेरा वार जाता है वक्त नशा उतार जाता है जीत का सब खुमार जाता है और धूल उड़ती हैं धूल उड़ती है आसमानों में फिर कोई शेह सवार जाता है फिर कोई शेह सवार जाता है और जंग तो तूने जीत ली लेकिन फालिया दिनों में ऐसी तस्वीरें आपकी आँखों के सामने है और ये शेर सुनिएगा के जंग तो तूने जीत ली लेकिन जंग तो तूने जीत ली लेकिन किस लिए शर्म सार जाता है किस लिए शर्म सार जाता है और तेरी फिर ओनियत भी देखेगी शेर पर अब तक जो खामोश रहे हैं मैं उन्हें भी पुकारता हूँ के तेरी फिर ओनियत भी देखेगी कौन दर्या के पार जाता है तेरी फिर ओनियत भी देखेगी कौन दर्या के पार जाता है और अब तो आ जाए आसमा से मदद अब तो आ जाए आसमा से मदद अब तो सब्रो करार जाता है अब तो सबरो करार जाता है बहुत शुक्रिया बहुत महबबते अब तो आजाए आस्मा से मदद अब तो सबरो करार जाता है